अगर देखते हैं तो आप उसमें क्या देखते हैं और अगर नहीं देखते हैं तो क्यों नहीं देखते हैं सवाल बड़ा वाजिब है आज के समय में थोड़ी सी चर्चा इस पर हो जाए तो अच्छा रहेगा पिछले साथ साल से हमारे घर में कोई टीवी नहीं देखता पिछले साथ साल से हमारा टीवी रखा रखा खराब हो गया जो हमारा केबल था वो भी ऐसा कैसा धूल चाट रहा है और हमने उस डब्बे को पैक करके उठा के रख दिया अब हम टीवी क्यों नहीं देखते और पहले क्यों देखते थे आप अगर ध्यान दें तो टीवी की जो सुरुवात है भारत के अंदर टेली विजिन की वो ब्लैक और वाइट टीवी से स्टार्ट हुई थी जो दूर दर्शन पुरान देते था दूर दर्शन के सिगनल कभी आते थे कभी नहीं आते थे दूर दराज में दिल्ली में तो साफ आते थे बहुत देर में जाके टीवी ओन होता था गरम होता था उसमें कैथोर्ड रेडियेज वाली एक ट्यूब होती थी जो चार्ज होती थी और बिजली भी वो पूरी 220 वाट की और 300 वाट की खाता था पूरा कमरा गरम हो जाता था और उसका देखना का अपने मज़ा था पूरा परिवार सारा इखटा होता था तब सारा का सारा जो कंटेंट उसमें आता था जो उसमें चीजें आती थी वो सारी की सारी सरकार द्वारा संचालित होती थी उसमें जो समाचार आते थे समाचार म पूरा समाचार सुनने के बाद में आपके सरीर में कहीं भी न गर्मी आएगी न आपका सरी ठंडा पड़ेगा, यानि वो बिलेंस नीज होती थी, खबर भी आगई और असर भी नहीं करती थी, कोई खबर अगर ऐसी होती थी, दंगे फसाद की तो वो कभी सीधे नाम निलेते दो समधाय बोलते थे या तीन समधाय, एक समधाय, वहाँ जगड़ा हुआ, अब सांथी है, ऐसा करके बोला जाता था, तो उससरे ये तो पता चल जाता था कि हमाँ जगड़ा हुआ है, मगर जगड़े का असर नहीं आता था, यानि घर के अंदर जैसे लोग होते थे, वै informative आते थे जैसे किर्सी दर्शन आता था तो किर्सी के वारें बताता था खेती क्या करने बहुत आराम से बच्चों के quiz आते थे एक सदराजी लेके आते थे वो quiz बहुत आराम से बताये जाते थे बड़े ध्यान से लोग उसे देखते थे एक चित्रहार आता था जिसके लिए मारा मारी होती थी और लोग अपना खाना पिना छोड़ गया आते थे गिंती के साथ-ाथ गाने और वो सब को याद हो जाते थे बड़े मस्त गाने होते थे एक पिचर आती थी अगर लाइट आ गई तो पिचर मिल गई दरवाई नेम ली तो ये चोटे-मोटे काईकरम या कभी कोई ओलंपिक हुआ या कुछ हुआ तो कुछ आ गया कभी गवाई एक इंगलिस का चोटा कार्टून वाटून ऐसे आते थे कुल में आके ये दूर दरसन देखने के बाद भी आपके मन में कहीं करवाहट नहीं आती थी ना ही आपके सरम दर्ध होता था ना ही आपको बेचैनी महसुस होती थी वो दूर दरसन आप अगर आपने देखा हो या अगर ना देखा हो तो आप network वाच चेक कर लें वो दूरसन सारा authentic और वो ठीक होता था उसके बाद मैं फिर उसमें कुछ private sector आने लगे जैसे सबसे पहले आया आज तक तो जो आज तक आया था और आज तक से पहले आया था आँखों देखी आँखों देखी एक महिला प्रिजेंट करती थी और वो न्यूज आदा घंटे की लोग सुनते थे दूर दसन की न्यूज को लोगों ना सुनना कम कर दिया मगर लोगों को यह पता नहीं चला कि यह जो न्यूज बहुत ज़्यादा चटपटी बना के दी जा रही है या गरम करके दी जा रही है या असर क्या कर रही है हमारे अंदर वो असर लोगों को समय में नहीं आया न्यूज अच्छी लगी चटपड़ी लगी उस टेंट को आगे बढ़ाते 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 24 गंटे न्यूज कभी create नहीं हो सकती 24 गंटे repetition चलता है फिर उसमें अठाइजमेंट आने लगी न्यूज के अंदर पहले अठाइजमेंट नहीं आते थे फिर न्यूज के अंदर अठाइजमेंट आने लगी जो देश की न्यूज थी वो private हातों में चली गई अब न्यूज को बेचने का एक ब्यापार शुरू हो गया यानि पहले तो ब्यापार था वो चित्रहार को बेचने का गानों को बेचने का या फिल्म को बेचने का हुआ करता था अब न्यूज बिखने लगी न्यूज बिखने से क्या हुआ कि हमारी news को कितने लोग देख रहे हैं ये झगड़ा 시작 हो गया जब ये झगड़ा 시작 हो गया तो निउज रूम बदल गए पैटन बदल गए उसके पैटन बदलने से news को रोचक बनाने का सिस्टम बन गया कि देखें क्या उसके टैटिल इतने होट और गरम और अजीबाजी बने लगे ताकि उन पर अट्रेक्शन बना रहे उसको देखें न्यूज को सुनाने वाले समझदार कम और खूपसर जाद आने लगे तो इस तरह से न्यूज का पूर का बिजिस में चेंज न्यूज हो गई और अब समाचार सारे फैक्टरी बन गए यानि जितने भी समाचार हैं जितने भी न्यूज हैं जो देश की जान होते हैं जो देश को चलाती है न्यूज वो सारी न्यूज बिग गई और वो बिजिस में बिदल गई जब बिजनस में बदल गई तो उसके दुखत परणाम आने सुरू हो गए अब समाचार जो आता है वो जानकारी वाला नहीं आता अब समाचार कोई ऐसा नहीं आता जो देश हित में आता हो या देश के विकास के बारे में आता हो दुनिया में जितने भी अच्छे कंट्री हैं उनकी न्यूज में जगड़े बढ़ाने वाले या जो ऐसे न्यूज हैं जो बुरी न्यूज हैं जिन पर मारस पर या मन पर असरफ ज़्यादा पड़ता है बच्चों के वो न्यूज नहीं आती है आती है तह बहुत सोट में आती है उन टीवी चैनलों पर अधिकतर जो न्यूज आती है देश के वारे में वो विकास के वारे में आती है कितना विकास हुआ कैसा हुआ क्या करना है या आज कौन-कौन से सड़के बंद रहेंगी कहां काम चलेगा या कौन-कौन से रेल ट्रेक की आज मरमत हो रही है और कौन-कौन से रेल ट्रेक आज बंद रहेंगे या आज कहां कहां का एरिया खुला रहेगा कहां का बंद रहेगा या आज कौन-कौन से दफ्तरों में क्या का काम होना है या नहीं होना है या आज हमारे यहां कितने बिजिस बड़े, कितने घटे, या आज हमारे यहां कितना आदान प्रदान हुआ, पैसे का लेंदिन कितना हुआ, ये विकास की न्यूजें आती है, राजनीती की न्यूज बहुत कम आती है, न्यूज बेचने के चकर में विकास की सारी न्यूज इतनी बंद हुई, ये किताबें कहा हैं, इनका विमोचन कहा हैं, रेल कवाई, जहाज कवाई, ये सब बंद हो गया, और न्यूज जो मैं सिर्फ फाइरिंग होने लगी, यानि कि राजडेतिक न्यूज रह गई और उनमें भी एक दूसरे पर आक्षे पर फाइरिंग होने ल देख लेंगे, तो 160 से उपर भी चला जाएगा, फिर सरदर्द होना शुरू हो जाएगा, और वही हर चैनल पे, चूंकि कंप्रिशन चल रहा है, इसलिए विकास ही कोई बात नहीं करेगा, क्योंकि जो विकास की बात करेगा, उसका चैनल चलेगा नहीं, विकास की बात थो टीवी में आग लगी पड़ी होती है, टीवी में बंबारी होती है, टीवी में लगाते ही पांच मट के अंदर उसका ब्रेट पैसर बढ़ना सुरू हो जाता है, चोकि मैं विपसना करने वाला हूँ और 2003 से विपसना करता हूँ, तो मैंने बैठे-बैठे यह महसुस किया, कि जब भी यह टीवी खुलता है, तब ही हमारा सारा ध्यान इस पे जाता है, हमारे सारे काम रुगडुग जाते हैं, और जो चटपटी मसालेदार जो न्यूज हैं, हम उसमें ट्रैप और फस जाते हैं, और अंत में उस न्यूज से हमें कोई फायदा नहीं होता, हमें जब कि विकास की न्यूज कहीं है नहीं, काम की न्यूज कहीं है नहीं, बच्चे का एडिमिसन कहा होना, इसके वारे में न्यूज जानी चाहिए, आगे पढ़ाई में क्या करेगा, इसके वारे में न्यूज जानी चाहिए, देश के लोगों का विकास कैसे होगा, इसके व अब मेहनत कोई नहीं करता फारी चलती है बस कहीं एक कैमरे लगा दिया सारे कैमरे वहीं लगे मेरी न्यूज पहले आ जाए मेरी पहले आ जाए और मेरे पास ही आ जाए एक कमाल कमाल की न्यूज आती है जिनका देश के विकास से कोई लेरा देरा नहीं है उन न्यूज को आत से खोलता है है अगर हजार आदमी टीबी खोल के देखते है तो एसकी टियारपी हजार हो जाती है सिएय है कमना है तो हजार के दो हजार करने के लिए उसमें डालता रहेगा तो यह आपके उपर है कि आप टीवी में क्या देखना चाहते हैं देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते हैं हम तो सरदर्द नहीं देखना चाहते हैं इसलिए हमने तो साथ साल से टीवी हमारा रखा-रखा खराब हो गया बंद हो गया वर हमें खुशी ह कि हमारा दिमाग खराब नहीं हुआ, हमारा दिमाग बंद नहीं हुआ तो TV चलेगा तो दिमाग बंद हो जाएगा और TV बंद हो जाएगा तो दिमाग चल जाएगा बस इसनी है TV को हमने goodbye बोल दिया, धन्यवाद